हलो दोस्तों शड़ी मूड में आपका स्वागत है बिहार पुलिस के नई भरती क्या इंतिजार लाखों अभ्यार्थी करते हैं उन अभ्यार्थियों के लिए बहुत ही अच्छी कुसकबरी निकल कर आ रहा है तीन दिन पहले ही मैंने एक विडियो में बताया था कि जैसे ही म अन्य मुख मंत्री ते जसी या दोन्य उक्ति पत्र बाटेंगे पत्ना के गांधी मैदान में उसी समय ये ऐलान किया जाएगा और आप देख सकते हैं विडियो तीन दिन पहले विडियो में जाएए देखिए मेरा उनलाइन विडियो है वो और वहाँ पर देखिएगा तो साफ सब ये जनकारी में दिया हूँ कि पत्ना के गांधी मैदान से ये ऐलान किया जाएगा और यहां पर आप देख सकते हैं कि 44,000 पद 44,000 पद में कौन-कौन पद रहेगा तो इसमें कोंस्टेबल के बड़े अस्तर की भरती होंगे पिहार दरोगा का भरती होगा कोंस्ट साफ ये पतना देरी क्यों हुआ भरती आने में इस बारे में भी हम बात करने वाले हैं। पुलिस कर्मी की न्युक्ति पत्र सौपने के बाद बोले, सियम नितीस, बिहार पुलिस में 44,000 पद सुकृत, पदोपर होगी बहाली, अब यहां पर आप देख सकते हैं, सुकृत हो गया 44,000 पद, यानि कि यह बहाली होगा, लेकिन यह बहाली 2-3 साल में होगा, तो इस साल क कितना भरती आने वाला है, इतना भरती आपका आएगा कि आप खुस हो जाएंगे, मैं बताओंगा कितना भरती आपको मिलेगा, यहां पर आप देख सकते हैं कि मुकमत नितीस कुमार ने घोसड़ा की है, कि 44,000 पदोपर सिखरी पुलिस बल की नियुक्ति की जाएगी, शि यहां पर अपडेट भी देख सकते हैं कि 16 नॉमबर को यह अपडेट किया गया है, 3 बच के 44 मिनट पर नियुस ठीक, अब यहां पर देख सकते हैं कि यह आपको G News में भी अपडेट किया गया है, और आप यह देखिए अगर आप नियुस पेपर पढ़ते होंगे, तो आज प्रिंटेड नियुस पेपर आया होगा, उसमें भी दिया हुआ है, तो काफी अब यह आरती बोलेंगे कि सर नियुस पेपर में तो आते रहता है, देखिए, अभी जो यह नियुस पेपर में आया अथेंटिक है और इसे इग्नोर आप नहीं कर सकती, क्योंकि इससे पहले स सिकंबर, अक्तूबर में आपको बैठक हुआ था ग्रेवी भाग का, और उसमें ये बड़े अस्तर की पद शुकृत किये गये थे, जिसमें आप देखिएगा कि और नय पद भी बनाये गये थे, 689 अभी एक साइस को शुकृत का भरती आपको देखने को मिला, अभी एक सा देख लिजेगा, तो आपको खुदी समझ में आ जाएगा कि ये एकदम ऑथेंटिक है, और आपको बहाली में ज्यादा दिन नहीं लगेगा, अभी से आपकी तैयारी करनी होगी, तैयारी कैसे कीजिएगा, क्या होगा, वो भी मैं आपको बताऊंगा, ठीक, यहां पर आज में सिर्फ 42,481 पुलिस करमी थे, और वर्स 2010 में देखियेगा, नेशनल लेबल पर, यानि कि राष्ट्य अस्तर पर 115 पुलिस करमी थे, जिसमें आप देखियेगा, अगर ये आपको 115 पले लाना था, अब 115 आपको आ चुका है, लगभग आप देखियेगा, तो पहले इस पर काम किया जा रहा था, अब नेशनल जो हो चुका है, 150 से 60 हो चुका है, पहले ही 155 था, 2000 आप देखियेगा, 21 में 155 हो चुका था, तो 155 से 160 नेशनल मतलब क्या मैं बता रहा हूं इस पर, कि एक लाख लोगों पर जो पुलिस करमी थे, वो मैं आपको बता रहा हूं, कि अभी जो है, नेशनल लिबल पर लगभग 160 है, कुछ बढ़ी गया है, और अभी बिहार में देखा जा, तो ये जो है, राश्टी अस्तर से बहुत ही कम है, अभी देखा जा, एक लाख पर बिहार में, तो वो लगभग पढ़ जाते हैं, 110, 110 के करीब आपको पढ़ जाते कितना बहाली करना था, तो यहां पर देख सकते हैं, 1,52,232 कर्मी की जरूरत थी, और इसमें साब देखिएगा, 42,481 पाले से थे, तो एक लाख के करीब आपको भरती करना था, ठीक, अब यहां पर देखिए कि जिसमें 1,08,000 से अधिक नियुक्ति हो गई, यहां पर देख कि बिहार में परती 1,00,000 अबादी पर, यहां पर देखिए, 1,60,000 से अधिक नियुक्ति करनी है, मुख मंतरी ने कहा है कि 2013 में हमने पुलिस में महिलाओ को 35% अरशण देनी की घोसड़ा की, जिसके पर नाम में आज पुलिस में 25% महिलाओ सिवारत है, आज नियुक्ति पत मिलने के बाद पुलिस बल में 27-28% क्या हो गई है, महिलाओ हो गई है, ठीक, और 10,469 में से 3852 जो है, यह महिला जो पुलिस करमी है, उनको नियुक्ति पतर दिया गया है, ठीक, तो यहां पर क्या निकल करा रहा है, यहां पर आप देख सकते हैं, कि सभी लोग उपस्ति थे यहां पर उपमुक मंतरी भी हैं, और यहां पर डिक डिज़ीपी भी हैं, और सभी लोग यहां पर उपस्ति थे, ठीक, तो यह जैसी यादो नितिश कुमार, तो यह आपको क्या, मैंने आपको क्या बताया था, तीन दिन पहल ही मैंने बताया था, जैसे ही नियुक्ति पतर पर नितिस कुमार बटेंगे वही पर ऐलान करेंगे बड़ी भरती पर अब आपको देखिएगा कि मैं बता रहा था कि 12,000 से अधिक यानि 12,000 प्लस 700 बारा हजार साथ सो से अधिक पदो पर नियुक्ति इस बार बिहार पुलिस को जो कुश्टेबल है उसका भरती का 2023 में निय और ये दिन पर की दिन कैपिसिटी भी बढ़ रहा है ट्रेनिंग का तो अभी आपको कितना आने वाला है तो 12,700 प्लस पदों पर कुश्टेबल की भरती आने वाला है इसके लिए आपको कमरकस लेना होगा और जब भी फोर्म भरेंगे एक बाध्यान मरकिये को कोई भी गल पहाली से भरने वाले पदे ठीक इसमें ड्राइबर का भी पुश्ट आने वाला है ड्राइबर वाले अपना ड्राइबरी लेसंस बहले से बनवा करता है रखिएगा फिर बात मीं यह नहीं किसी न बताया ही नहीं इसलिए मैंने नहीं बनवाया क्योंकि ड्राइबर वाला म को हुई कि मुख मंतरी ने समान पर्सासन और गी विभाग के समिक्षा की और रिक्तियों को भरने का निर्देश दिया जिसमें इसी समय बता दिया गया था आपको यह पर देखिएगा कि यह आपको उन्होंने बिहार प्लिस के अंतरकत शुक्रीद या पर देख सकते शुक्र इत्ड incarnation करकरत बनओ कि अगतन बिबराद दी थी मुख मंत्री को यह सै अगया तो घंब पूरा करेण अब यह जो डिले होता है उसमें कोन पीज जाते हैं जैसे कि जिनका एस खटम होने वाला है वह पिज जाते हैं या जिनका एस होने वाला है जैसे कि एक साइस कुश्टबल की भरती आया तो 2022 वाले जो भी अभिहार थी जो पास किये थे वो फोम नहीं भरे लेकिन 2022 में जिसका एस खतम होने वाला था उनको एक मौका दिया गया क्योंकि गरोना के चलते दिखिए कि बहुत से अयोग जो है या बहुत से जो भी भरती हो रहा है और मिलना भी चाहिए आगे की भरती में भी आपको जो जिनके एस 2022 में ही खतम होने वाला था उनको एक बार मौका मिलना चाहिए क्योंकि cut-up date जो 101-2022 जो निर्दारित किया गया है ये समझे गया कि इसके लिए काफी ज्यादा मसक्कत हम लोगों नहीं किया है और आप उनको भी जो भरती आ रहा है उसमें फोम भरने का क्योंकि हम लोग भी 2022 में पास हो चुके हैं तो जो 2022 में पास हो उनको 2022 का सथ फिटेक मिला होगा क्योंकि जनुवरी 2022 कहीं बाद ही वो पास हुए होंगे 12 तो वो आपको फोम नहीं अपलाई कर रहे है क्योंकि cut-up date जो नि बार चांस देना चाहिए नहीं तो उनको अगले साल फिर इंतिजार करना पड़ेगा नहीं भरती का अब यह जो आप देखिएगा 44 जर्पद है जिसके बारे में मैं आपको बता दे रहा हूं अभी से आप जो मैं बोल रहा हूं उसे आप देखिएगा को और कीजेगा ठीक यह जो आपको 44 जर्पद है यह तीन भाग में भरती आने वाला है मैं आपको भी से बता दे रहा हूं यह तीन भाग में आएगा और लगबग इसमें 3 साल 3 साल के समय लगेगा जिसमें आप देखिएगा हर साल हर देर साल के बाद आपको खुंश्टिबल का लगबग 12,000 की दिया गया है और उनको भी नियुक्ति पत्र मिला तो उनका भी भरती के लिए आप दिखेगा ज्यादा इंतिजार नहीं करना पड़ेगा लेकिन आपको तैयारी अभी से करनी होगी अभी से तैयारी करने के लिए कमर कस लेना होगा क्योंकि अभी से तैयारी अगर नहीं करते में अभी दो रोगा का काफी अभियारती बोल रहे थी कि दो रोगा का टेली गराम गुरूप कर रहे हैं तो दो रोगा का जो टेली करम गूरूपी स्टाट होगा वो स्टार्ट होगा व guides start में जो भी यह बिहार थी हो जुड़ जाएंगे लेकिन अभी बिहार पुलिस कोंश्टेबल जो की नई भरती आने वाला है ठीक कुछ शमय के लिए डिले आपको देखने को मिलेगा क्योंकि वी एक साइस कोंश्टेबल की भरती का फोर्म अपलाई हो रहा है सड़नी हजारों के संख्या में फोर्म अपलाई हो रहा है तो दूसरा भी नोटिफिकेशन निखालका लागों की संख्या में फोर्म अपन्तृत करना पड़ा मुस्किल हो जाता है फिर सरवर डाउन होने का भी संभवना बन जाता है ठीक क्योंकि यह तो है नहीं कि फरेश्ट का भरती है कि कम लड़के अपलाई करेंगे जैसे ही कुश्टेबल की 12,000 साधिक पदोपुर भरती आता है उसमें आप दिखिएगा 14,000,000 के प्लस आपको इस बार फर्म अपलाई होने वाले हैं लड़के अपलाई करेंगे ठीक तो पिखिएगा अच्छा का लेपलाई कर सकता है हैं और इसका भी एकजाम दिखिएगा आच्छा का सा लेबल बढ़ायज जा रहा है मेंस का और जो ये मेंस में अपना मेरिट लिष्ट आपको बनाना पड़ता है ये सकेंड वाला पेपर पर जो समान अधियन का पेपर होता है और इसमें 100 कुशन पूछे जाते हैं जिसमें मैथ रेजिनिंग का भी 25 कुशन देखने को मिलता है जबकि PT में आप देखिएगा भी 100 कुशन पूछे जाते हैं एक कुशन दो नंबर का होता है 0.2 अंका इसमें निगेटिव होता है एक कुशन पर दो अंक मिलता है ठीक तो मैं जल्द जल्दी आपको पुरा स्लिबस बता दिया कि कैसे आपको तैयारी करना है जल्द की बात करें दरोगा के लिए जल्द आप जानते हैं कि साइंस और मेत यह बहुत महतपूर होगी का मैंस में निभा रहा है और PT में साइंस और करेंट अफिर महतपूर होगी का निभा रहा है किसे इगनोर नहीं कर सकते है तो पहले PT में 20 मुना real होता है दरोगा का और फिर उनको men's के chance दिया जाता है। फिर आप देखिएगा कि men's में जितना वो score करता है उसके बाद फिसकल में आपको men's के जब real डी आता है तो physical pass होते हैं तो फिर merit listening का ला जाता है। पढ़ रहा भी है लाको की संख्या में अभिहार्थी बढ़ रहा है तो उसका पढ़ नाम भी देखिएगा कि cut-off दिन परती दिन बढ़ रहा है तो CSBC और BPSC से एक बार request यह है कि जरूर अपना एक बिहार पुलिस कोश्टेबल और जो अभी form apply हो रहा है इसके लिए 20 नौंबर से आपको टेलिग्राम का गुरूप ही start हो रहा है ठीक तो टेलिग्राम के गुरूप में मैं पीडियाप देता हूँ डेली homework देता हूँ और वहाँ पर क्योज कराता हूँ और यह सिर्फ य कोश्टेबल और विहार एक साइस कोश्टेबल दोनु की तैयारी में कराऊंगा वह 199 रुपईय में और full mock test भी मिलेगा sectional mock test भी मिलेगा full mock test 30 मिलेगा sectional जो subject wise test मिलेगा वह भी 30 आपको मिलेगा और daily जो test 50 question के मिलेगा PDF वो तो अलग ही है बाकि subject wise भी आपको जैसे ही subject कोई भी खतम होता है वो भी तो पूरा syllabus मैं खतम करा रहा हूं और आप सभी को पता है कि excise questionable की exam जो परस्तावी थे 19 जनुवरी को परस्तावी थे तो उससे पहले आप syllabus खतम करना चाहते हैं और अच्छा score करने के लिए जूनना चाहते है तो टेलीगराम ग्रूप जरूर जोइन छॉ numbrer 1 ce 1985 यह फक्यादग गुगल पर फन पर नह sudden नमबर पर पहले तो आपस नमबर पर पहले की जैसे और यहां पर धिशान रखिए यह मैं आपको बता दे रहा हूं कि यह पेड़ जब आप ग्रुप जॉइन करेंगे यानि कि कैसे हो पाएगा तो फी जब पेड़ करेंगे एक सुन याने भी रुपया उसके स्किन सोट लीजेगा और वह स्किन सोट आप भेज़ दीजेगा वार्टसेप के माध्यम से साथ मे ठिक अपना टेलीग्राम नाम और अपना टेलीग्राम नंबर भेज दीजेगा यह आपको टेलीग्राम ग्रुप में एड़ कर दिया जाएगा